नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि डोबेस 625 टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, डोबेस 625 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और डोबेस टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि डोबेस टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, डोबेस 625 एक ब्रैंड नेम है, डोबेस 625 टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, डोबेस टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन अमोकसिसिलिन 500 mg और पोटैشियम क्लेविलैनिट 125 mg होता है, डोबेस टैबलेट एक अंटिबायोटिक दवा है, डोबेस टैबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टिरियल इनफेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फफ़्रों में बैक्टिरियल इनफेक्शन होने पर, निम इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इनफेक्शन होने पर भी डॉक्तर डोबेस टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. शरीर में इनफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्तर डोबेस टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स है, जिनमें आपका डॉक्तर डोबेस टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में डोबेस टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंट व्यक्तियों में डोबेस टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, बदहज्मी होना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा पर खुजली होना, पेट में दर्ध होना और दस्त होना आधी साइड इफेक्ट्स डोबेस टैबलेट की वज़से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की डोबेस टेबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है डोबेस टेबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर डोबेस 625 टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। डोबेस टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको डोबेस टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि डोबेस टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। डोबेस टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने डोबेस टैबलेट को लेने की सलाह दी है। क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक डोबेस टेबलेट को लेने से antibiotic resistance हो सकता है और antibiotic resistance होने पर वो antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और डोबेस टेबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है इसलिए आपको डोबेस टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। डोबेस टैबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में डोबेस टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को amoxicillin, potassium clavulinate, penicillin antibiotic या sephlosporin antibiotic दवाओं से allergy है, तो ऐसे व्यक्तियों को douobase tablet का सेवन नहीं करना चाहिए, और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए, वैसे douobase tablet pregnant महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है, और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी douobase tablet का सेवन करना सुरक्षित है, इसलिए डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को douobase tablet को लेने की सला दे सकता है, वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका douobase tablet से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.